नमस्कार जी, मेरा नाम संजना है। Sanjana creative in gardening पर आपका स्वागत करती हूँ। तो जैसा कि थंबनेल देखने के बाद आप लोग समझ ही गए होंगे कि हम इस खूबसूरत प्लांट बटरफ्लाई के बारे में बात करने वाले हैं। ये बहुत ही खूबसूरत प्लांट है और ये सर्दियों में ही खिलता है, ये सीजनल प्लांट है। ये प्लांट कम धूप में चल जाता है, इसे पूरे दिन की धूप की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इसे दो या तीन घंटे की भी धूप मिले तो भी अच्छा चलता है। इस प्लांट को जहाँ हम लोग रख रखे हैं, ये यहाँ पे दो घंटे की ही धूप मिलती है और अच्छा चल रहा है, आप देख ही रहे हैं। इस प्लांट को बुशी बनाने के लिए जब इसके फ्लावर डेड होने लगे तो उसे पिंच कर दें, वो ज़रूरी है, नहीं तो ये प्लांट बीज बनाने लगेगा और ज़्यादा फ्लावर नहीं दे पाएगा। इसलिए ज़्यादा फ्लावर्स के लिए बहुत ज़रूरी है कि जो फ्लावर्स डेड होने लगे उसे पिंच कर दे। अब हम इसमें जानते हैं कि वाटरिंग कैसे करें, वो ज़रूरी है। तो इस प्लांट को मॉइस्ट सॉइल पसंद है, ये ज़्यादा सूखा रहना पसंद नहीं करता है। ज़्यादा इसे आप सूखा छोड़ देंगे तो ये उसमें खुश नहीं रहे और कम पानी देने से कम फूल देगा ये प्लांट। तो इसमें जब भी देखें कि इसकी ऊपरी सतह सूख गई है, इसको पानी दे दें। तो आइए इसकी हम फर्टिलाइज़र की बात कर लेते हैं। तो इसको दस दिन में या हफ्ते में एक बार लिक्विड फर्टिलाइज़र में देती हूँ, जो बनाना पील का लिक्विड फर्टिलाइज़र है और दूसरा है ऑरेंज पील का लिक्विड फर्टिलाइज़र। Penzy plant की पोट की बात करें तो छः से लेकर आठ इंच तक के वाले पोट में अच्छा रहता है। मैं इसे आठ इंच वाले पोट में लगा रखी हूँ। फ्रेंड्स, सबसे ज़्यादा ज़रूरी होती है किसी भी प्लांट के लिए उसकी पोटिंग मिक्स। पोटिंग मिक्स अच्छी है तो प्लांट अच्छा चलेगा। इसकी पोटिंग मिक्स की बात करूँ तो जो मैं इस प्लांट के लिए पोटिंग मिक्स यूज करती हूँ वो है forty percent compost, thirty percent garden soil और थर्टी परसेंट रिवर सैंड। के अलावा जो डालना है वो है दो चम्मच नीम खली एक पोट के हिसाब से, जो आठ इंच के पोट में पोटिंग मिक्स यूज हो रही है उसमें यूज की हुई दो चम्मच चाय पत्ती और एक चम्मच फंगीसाइड। प्लांट को पोट में लगाने से पहले ये आप निश्चिंत कर लें कि उसकी ड्रेनेज होल अच्छी हो और उसमें आप ईंट के टुकड़े या कोई कपड़ा डाल लें और फिर उसमें आप पोटिंग मिक्स डालकर प्लांट लगा सकते हैं। ये जो भी मैंने पोटिंग मिक्स बताई ये सारा मैंने दो दिन पहले बना कर रख दी थी। मैं किसी भी प्लांट के लिए प्लांट को अगर मैं रिपोर्ट करती हूँ तो उसे मैं दो दिन पहले बना कर रख लेती हूँ मिट्टी और दो दिन के बाद गमले में डालती हूँ।
आइए फ्रेंड्स, हम एक Penzy plant को रिपोर्ट कर कर देखते हैं। देखिए कितना खूबसूरत कलर है इसका। और Penzy plant या किसी भी प्लांट में अगर पोट में कोई भी खरपतवार है तो उसे साफ़ कर लें आप। वैसे तो सीजनल प्लांट को आप डायरेक्ट पोट में लगा सकते हैं, पर मैं थोड़ा सा इसे लूज कर लेती हूँ ताकि उसकी जड़ फैलने में इजी हो जाती है और जल्दी फैलता है। और देखिए इसको मैं थोड़ा सा लूज कर लूँगी और डायरेक्ट ऐसे ही लगा दूँगी। प्लांट को पोट में लगाने के बाद मिट्टी को अच्छे से दबा लें या गमले को उठाकर आप उसको टैप कर लें तो भी मिट्टी अच्छे से दब जाती है, उसमें बैठ जाती है। फ्रेंड्स, अब हम इसमें अच्छे से पानी दे देंगे। पानी देने के बाद ये निश्चिंत कर लेंगे कि पानी नीचे से निकल जाए ताकि नीचे की मिट्टी भी गीली हो जाए और इसके जो फ्लावर्स हैं हम उसे कट कर देंगे।
फ्रेंड्स, आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो हमारे चैनल पे लाइक करें, कमेंट करें, share करें और सब्सक्राइब तो आप ज़रूर ही कर लें। Thank you so much.